शुक्र यानी भाग्य विधाता ग्रह। शुक्र को भाग्य विधाता पता क्यों बोलते हैं? क्योंकि इस दुनिया में जिसके पास पैसा नहीं है ना, उसका भाग्य हमेशा कमज़ोर है। इस दुनिया में हम उसी इंसान को बड़ा मानते हैं जो पैसे वाला है, और शुक्र जो है वो पैसे के कारक ग्रह हैं। अगर पैसा है तो दुनिया आपको सलाम ठोकती है, और अगर पैसा नहीं है तो दुनिया आपको ठोकरें मारती है। यही शुक्र कन्या राशि वालों के लिए कुछ बेहतर परिणाम लेकर आ रहे हैं। अब लोग आपको ठोकर नहीं मारेंगे, अब आप लोगों को ठोकर मारेंगे जो लोग आपके दुश्मन हैं। गरीबी सबसे बड़ा दुश्मन है, और इसी गरीबी को इस धनतेरस, इस दीपावली में शुक्रदेव दूर कर देंगे। कन्या राशि वालों के लिए शुक्र धन भाव यानी द्वितीय भाव और भाग्य भाव यानी नाइन्थ हाउस के स्वामी हैं। धन के स्वामी हैं, भाग्य के स्वामी हैं, और गोचर में यानी प्रेजेंट टाइम में जा रहे हैं शुक्रदेव तृतीय भाव में यानी थर्ड हाउस में, पराक्रम हाउस में। शुक्र की जो दृष्टि है ना, हर ग्रह की सातवीं दृष्टि होती है, तो शुक्र की दृष्टि जो है वो नवम भाव पर होगी, यानी भाग्य का पूरा पूरा सपोर्ट आपको मिलने वाला है। आपके चारों तरफ खुशियों की बारिश होने वाली है, आपके चारों तरफ खुशियों का अंबार लगने वाला है। बुध जो है ना, वो आपकी राशि के स्वामी है कन्या राशि वालों, और बुध शुक्र के परम मित्र हैं। बुध और शुक्र की यारी दोस्ती बहुत अच्छी है। अब दो यार दोस्त जब एक साथ होंगे तो फिर कुछ ना कुछ तो अच्छा करेंगे ही। जब एक दोस्त दूसरे दोस्त के घर जाता है ना, तो कुछ लेकर जाता है, खाली हाथ नहीं जाता है। तो अब आपके घर भी खुशियाँ आएंगी, यानी कि शुक्रदेव आपके लिए खाली हाथ नहीं आ रहे हैं, तिजोरी साथ में लेकर आ रहे हैं, यानी तिजोरी का माल साथ में लेकर आ रहे हैं। पैसा, सुख, वैभव, प्यार, इश्क, मोहब्बत, ये सब कुछ शुक्र लेकर आ रहे हैं। ये जो Diwali है ना, और ये जो धनतेरस है जो आने वाला है 2024 का, धनतेरस पर धन बरसेगा और Diwali दिल जीत लेगी। तृतीय भाव है पराक्रम का, थर्ड हाउस है पराक्रम का। कुंडली में देखिए जहां पर शुक्र बैठे हैं, और यहां पर बेहद शानदार रिजल्ट शुक्र देने वाले हैं। तृतीय भाव कम्युनिकेशन है, तृतीय भाव यात्रा है, तृतीय भाव भाई बहन है। आपके लिए शुक्र गोचर में बेहद अच्छे रिजल्ट लेकर आए हैं। आप कह सकते हैं कि आपके लिए ये बेहद शानदार Diwali धनतेरस होने वाला है। शुक्र यानी कि धन, भाग्य व धन भाव के स्वामी होकर तीसरे में बैठ गए हैं, तो कहीं से भी चिंता की तो आवश्यकता है ही नहीं।
आप अपनी मेहनत से बहुत कुछ पालेंगे, आपकी मेहनत में भाग्य का सपोर्ट जुड़ जाएगा। धन पाने के लिए आप खूब मेहनत करेंगे, मेहनत से जी नहीं चुराएंगे, मेहनत करते जाएंगे, पैसा पाते जाएंगे, सुखी होते जाएंगे, बच्चे पढ़ाई करते जाएंगे, आप लोग और मेहनत करेंगे, ज़्यादा मेहनत करेंगे, मेहनती बनेंगे और देश विदेश से पैसा कमाने के रास्ते खुलेंगे। 25 दिन बहुत शानदार हैं, 25 दिन बहुत शानदार हैं। 13 अक्टूबर से ही, दशहरे के अगले दिन से ही आपको शुभ परिणाम मिलने शुरू हो रहे हैं। इन 25 दिनों में धनतेरस, दीपावली सब आएगा और आपकी खुशियां भरती चली जाएंगी। उनतीस अक्टूबर को उनतीस अक्टूबर को बुध भी जो आपकी राशि के स्वामी हैं वो भी शुक्र के साथ हो लेंगे। आहा हा हा, मजा आ गया। अब बुध शुक्र का लक्ष्मी नारायण योग बन जाएगा और लक्ष्मी नारायण योग के बनने का मतलब है लक्ष्मी का आना, धन का आना, पैसों का आना, खुशियों का आना, सुख का आना, वैभव का आना। अब आप इस धनतेरस और दीपावली में बेहद शानदार नहीं, अत्यंत यानी कि अद्भुत सफलता पाएंगे। एक और अच्छी खुशखबरी आपको दे दूं, शुक्र और गुरु का समसप्तक योग बनेगा, लेकिन क्योंकि दोनों फिर से करेंगे। एक खुशखबरी आपको और दे देता हूं, शुक्र और गुरु का समसप्तक योग बनेगा, यानी शुक्र गुरु को देखेंगे, गुरु शुक्र को देखेंगे। एक के पास ज्ञान है, दूसरे के पास पैसा है, और ज्ञान जिसके पास है उसके पास पैसे की कोई कमी नहीं है। यकीन मानिए, पिछली पचास दिवालियां जो आपने देखी होंगी या जितनी भी दिवालियां देखी होंगी, उनसे बेहतर Diwali होने वाली है। बहुत बढ़िया है। धर्म, कर्म, पूजा पाठ में आपका मन लगेगा, आप धार्मिक होंगे, चिंता मुक्त होंगे, जीवन खुशहाल तरीके से जिएंगे, यानी कहते हैं ना बिंदास तरीके से, कहीं कोई गम नहीं है। अब परिवार में खुशियां आएंगी, हर कार्य में सफलता मिलेगी, देश विदेश में नई नौकरी लगने के योग हैं, अपने ही देश में किसी बड़े शहर में जाकर नौकरी वगैरह कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया संबंध यहाँ पर आपकी नौकरी से बन रहा है, आपके व्यापार से बन रहा है। आप दूसरों का दिल जीतने वाले हैं। आपकी जो मीठी वाणी होगी ना, वो शहद के तरीके से घुल जाएगी। तमाम लड़ाई झगड़े खत्म, तमाम बुराइयां खत्म, एक मिठास होगी रिश्तों में। यात्रा से लाभ है, ट्रैवल से लाभ है। गुस्से पे थोड़ा कंट्रोल रखिएगा। एनर्जी से भरे होंगे, ताकत से भरे होंगे, यानी कहते हैं ना एनर्जी आ गई आपके अंदर, अब आप चार्ज हो गए, आपकी जो खाली बैटरी थी ना वो भर जाएगी। शांतिपूर्ण जीवन, यानी जीवन में कलेश नहीं है, दुख नहीं है, शांतिपूर्ण जीवन। रिश्तेदारों से बढ़िया रिश्ते होंगे, किसी करीबी पर दिल आ सकता है, किसी को जानते हैं पहचानते हैं आस पड़ोस में, उस पर दिल आ सकता है, यानी मोहब्बत हो सकती है। दूसरों के काम आप करेंगे, दूसरों का मन पढ़ने की क्षमता आपके अंदर होगी कि सामने वाला चाहता क्या है।
विपरीत लिंग यानी अपोजिट सेक्स की तरफ आप आकर्षित होंगे। चरित्र आपका बिगड़ेगा तो फिर दिक्कत होगी, यानी शादीशुदा जीवन जी रहे हैं तो अपने जीवन साथी के साथ ईमानदारी, प्रेम संबंध में है तो अपने साथी के साथ ईमानदारी। जितनी रिश्तों में ईमानदारी होगी उतने बड़े इंसान आप बनेंगे। हेल्थ बढ़िया है, हेल्थ में कोई बहुत बड़ी मेजर इशू नहीं आ रहे हैं, छोटा मोटा चलता रहता है। वक्त से पहले आपके काम बनेंगे, व्यापार बिजनेस में शानदार रिजल्ट मिलेंगे। काम आपका जो है वो दौड़ने वाला है, पैसा आपके पास आने वाला है, बचत भी होने वाली है। प्रेमी प्रेम का दिल खोल कर एक दूसरे से प्यार करेंगे, प्रेमी प्रेम का पति पत्नी दिल खोल कर एक दूसरे का सम्मान यानी रिस्पेक्ट करेंगे और मौज करेंगे। हाथों में हाथ डालकर घूमते हुए नजर आएंगे, चेहरे पर मुस्कुराहट होगी और आपका जो प्यार है वो आपके साथ होगा अगर कहीं आपसे दूर चला गया है तो। Diwali तो बहुत ही अच्छी बनेगी, धनतेरस भी बहुत अच्छा बनेगा। लक्ष्मी जी आपके घर आ रही हैं, शादी हो गई है तो अपना हर काम अपनी पत्नी की सलाह से करें। छोटे बच्चों को गिफ्ट मिलने वाले हैं, बहुत अच्छा समय है, बच्चों की पढ़ाई अच्छी रहने वाली, बच्चे भी एकदम जिद्दी होंगे, जुझारू होंगे पढ़ाई लिखाई करने में। जब तक ये कर नहीं लेंगे तब तक वो उठेंगे नहीं कुर्सी छोड़कर, जो भी वो पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं, कंपटीशन कर रहे हैं या कोई खेल कूद में है। जीवन साथी के साथ खुशियां बढ़ने वाली हैं, बच्चों से रिश्ते बढ़िया होने वाले हैं, वाणी से दिल जीतने वाले हैं, आपकी बातों से लोग प्रभावित होने वाले हैं। किसी भी हालत में धन की कमी नहीं होगी। शुक्र से जुड़े काम, शुक्र से जुड़े हुए लोग जो भी हैं उनके लिए बढ़िया है। जो लोग एस्ट्रोलॉजर हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं, प्रवक्ता हैं, पब्लिक डोमेन में काम करते हैं, कंसल्टेंट हैं, उनके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है, बहुत बहुत अच्छा रहने वाला है। परिवार में प्यार और एकजुटता होगी, जो परिवार के बड़े बुजुर्ग हैं उनको भी राहत मिलेगी। सोशल मीडिया पर आप छा सकते हैं अगर सोशल मीडिया से जुड़ा हुआ कोई काम करते हैं। शुभ लाभ हो रहा है आपको कुल मिलाकर। तो मैं यही कहूँगा, शुक्र का ये गोचर Diwali से पहले हो रहा है और Diwali के बाद आपको बहुत लाभ देता रहेगा। अगर आपकी जन्म कुंडली में शुक्र और बाकी ग्रह मजबूत हैं फिर आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपकी जन्म कुंडली में ग्रह कमजोर हैं तो आपको चिंता करने की आवश्यकता है। कमजोर ग्रह आपको कुछ नहीं देगा, मजबूत ग्रह सब कुछ देगा। तो अपनी जन्म कुंडली की जांच जरूर कराइए ताकि आप भी अपने ग्रहों को मजबूत कर सकें। वीडियो देखने से कुछ नहीं होगा, अपने ग्रहों को मजबूत करने से सब कुछ होगा। मेरा नाम है एस्ट्रोलॉजर Sachin Pandit। सबसे पहले आपको शुक्र के इस गोचर की बधाई, दीपावली धनतेरस की बधाई, और ये सारी खुशियां आएंगी कैसे, उसके लिए आपको अपनी जन्म कुंडली को मजबूत बनाना होगा, अपने नौ ग्रहों को मजबूत बनाना होगा। दिए गए नंबर पर संपर्क करके अपनी जन्म कुंडली की जांच आप करवा सकते हैं। बहुत बहुत अच्छा समय है, इसको एंजॉय करिए और कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर लिखिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा कि आप इस दीपावली में कितने दिए जलाने वाले हैं। राधे राधे।